नमस्कार साथियों, मैं बॉय परिहार स्वागत करता हूं आप सभी का R.S.P CLASSES में। और आज हम दसवीं क्लास का एक अध्याय रासायनिक अभिक्रिया व रासायनिक समीकरण। तो इसमें आज हम पढ़ेंगे, पहले पढ़ेंगे रासायनिक परिवर्तन। तो रासायनिक परिवर्तन क्या होता है कि कोई भी ऐसा चेंज जो कैसा हो, इरिवर्सिबल हो, क्या होगा, रासायनिक परिवर्तन होगा। यानी कि वह परिवर्तन, वह परिवर्तन जिसमें क्या होता है, जिसमें पदार्थ की अवस्था, पदार्थ की अवस्था, आकार, रंग आदि में क्या होता है, परिवर्तन हो, लेकिन कैसा हो, निश्चित परिवर्तन हो, निश्चित परिवर्तन हो, या क्या हो, या स्थायी परिवर्तन हो। कैसा हो, स्थायी परिवर्तन। तो उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे रासायनिक परिवर्तन। तो उसे रासायनिक परिवर्तन, परिवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं, रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। और ये रासायनिक परिवर्तन हमारे दैनिक जीवन में होता रहता है। जैसे दैनिक जीवन में होने वाले रासायनिक परिवर्तन क्या हैं, दैनिक जीवन में होने वाले रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन। देखो जैसे रोटी का फूलना, रोटी का फूलना ये क्या है, ये भी तो एक रासायनिक परिवर्तन है। अब जैसे बात करें रोटी का फूलना, हाँ, सब्जी का बनना, सब्जी का बनना, तो भाई सबका सब ये क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। भाई जो रोटी फूलती है ना, उसमें क्या होता है, गैस होती है। क्या होती है, गैस। और जानते हैं गैस है तो क्या होता होगा, रासायनिक परिवर्तन। क्या होता होगा, रासायनिक परिवर्तन। और जैसे बात करें रासायनिक परिवर्तन कैसा होता है, यानी कि इस परिवर्तन में, इस परिवर्तन में पदार्थ की अवस्था परिवर्तित की जाए, पदार्थ की अवस्था परिवर्तित की जाए, परिवर्तित की जाए तो क्या होगा, हम वापस उसे उसी अवस्था में नहीं लाए जा सकते। क्या होता है, उसे वापस हम उसे वापस उसी अवस्था में, उसी अवस्था में नहीं ले सकते या ले जा सकते। यानी कि परिवर्तन किया जाए और अवस्था परिवर्तित की जाए या रंग में परिवर्तन किया जाए या किसी में परिवर्तन किया जाए तो क्या होगा, उस अवस्था को वापस हम उसी अवस्था में नहीं ला सकते। जैसे मैं बात करूं अगर हाँ बर्निंग ऑफ, बर्निंग ऑफ हाँ पेपर, एक कागज का जलना, कागज का जलना कैसा परिवर्तन है, ये है रासायनिक परिवर्तन। कैसा है, रासायनिक परिवर्तन। जैसे अगर मैं कागज में आग भी लगा दूं ना तो क्या होगा, मैं चाहकर भी उस कागज को पुनः कागज नहीं बना सकता, क्यों, कागज तो क्या बन जाएगा, ऐश बन जाएगा, राख, राख बनेगा ना। और जैसे बात करूं हाँ बर्निंग ऑफ, बर्निंग ऑफ कैंडल, मोमबत्ती का जलना कैसा है, कैसा परिवर्तन है, वो एक रासायनिक परिवर्तन है। कैसा है, रासायनिक परिवर्तन। जैसे बात करें रस्टिंग ऑफ आयरन, लोहे पर जंग लगना या लोहे का संक्षारण, तो कैसा है, रासायनिक परिवर्तन। कैसा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन। तो बर्निंग ये कैसा परिवर्तन है, रासायनिक। रस्टिंग कैसा परिवर्तन है, रासायनिक। और जैसे और आगे करें तो क्या होगा, बर्निंग ऑफ पेपर क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। जैसे दूध का दही बनना, दूध का दही बनना, बताओ कैसा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन। कैसा परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन। भाई अगर दूध का दही बन जाए तो फिर हम उसे वापस, और भी एग्जाम्पल हैं कई अपने दैनिक जीवन में आते ही रहते हैं। तो ये सब क्या है, रासायनिक परिवर्तन। तो रासायनिक परिवर्तन के दौरान होता क्या क्या है, रासायनिक परिवर्तन के दौरान, रासायनिक परिवर्तन के दौरान होने वाले क्रियाएं, रासायनिक परिवर्तन के दौरान होने वाले, होने वाले बदलाव।
क्या क्या बदलाव होगा? देखो क्या क्या क्रिया होगा। गैस का निकलना, गैस निकलेगी, गैस निकलना ये होगा। और क्या हो सकता है? ताप परिवर्तन, ताप परिवर्तन, और क्या होगा? अवस्था परिवर्तन, अवस्था परिवर्तन, और क्या हो सकता है? रंग परिवर्तन। क्या होगा? रंग परिवर्तन। तो रासायनिक अभिक्रिया के या रासायनिक परिवर्तन के दौरान क्या होता है? तो क्या क्या हो सकता है कि गैस निकल सकती है, या फिर ताप में परिवर्तन हो जाए, अवस्था परिवर्तित हो जाए, या फिर क्या हो जाए, रंग में परिवर्तन हो जाए। तो हम कह सकते हैं क्या कि वह रासायनिक परिवर्तन हो रहा है। अब बात करें ऐसे भौतिक परिवर्तन की, किसकी बात करें? भौतिक परिवर्तन। तो ऐसा परिवर्तन, ऐसा परिवर्तन जिसमें पदार्थ की, पदार्थ की अवस्था में, अवस्था, हाँ, आकार, रंग में परिवर्तन किया जाए, रंग में परिवर्तन किया जाए और वापस, और वापस उसे उसी अवस्था में, उसी अवस्था में लाया जा सके, सके। तो ऐसे परिवर्तन क्या कहेंगे? ऐसे परिवर्तन को भौतिक परिवर्तन कहेंगे, फिजिकल चेंज कहेंगे। यानी किसी भी पदार्थ की अवस्था को परिवर्तित किया जाए और क्या हो, उस अवस्था को वापस पुनः प्राप्त कर लिया जाए तो क्या होगा? वह भौतिक परिवर्तन होगा। जैसे हाँ, बर्फ का जम, पानी का जमना, हाँ, जल का बर्फ बनना, जल का बर्फ बनना, तो ये क्या बता रहे हैं? जमना, हाँ, या जमाना, फ्रीजिंग, फ्रीजिंग। तो बताओ फ्रीजिंग कैसा गुणधर्म है? ये भौतिक गुणधर्म है। यानी कि जल से क्या बना रहा हूं मैं, बर्फ बना रहा हूं तो जमा रहा हूं ना। अगर मैं क्या करूं, इसको मेल्ट कर दूं, बर्फ को मेल्ट कर दूं, आइस को मेल्ट कर दूं, तो बताओ क्या होगा? ये फिर से जल बन जाएगा। हाँ, वाटर से क्या बनाया? आइस बनाया, और आइस को मेल्ट कर दिया, फिर क्या बना दिया? वाटर बना दिया। तो बताओ कैसा परिवर्तन हुआ? भौतिक परिवर्तन। कैसा हुआ? भौतिक परिवर्तन। यानी कि मैं कहूँ फ्रीजिंग और मेल्टिंग, हाँ, फ्रीजिंग और मेल्टिंग ये कैसा गुणधर्म है? ये भौतिक गुणधर्म है। कैसे है? भौतिक गुणधर्म है। जैसे अगर मैं कहूँ, मैंने बताया था देखो बर्निंग, बर्निंग कैसा था? रासायनिक, हाँ, केमिकल चेंज था या केमिकल प्रॉपर्टीज यानी कि रासायनिक गुणधर्म है। और जैसे मैं अगर कहूँ कि melting of, melting of candle, melting of candle यानी कि मोमबत्ती का क्या पिघलना। तो बताओ मैंने कहा ना कि मेल्टिंग क्या है, ये भौतिक गुणधर्म है। और जब भौतिक गुणधर्म है तो बताओ क्या होगा, मतलब भौतिक परिवर्तन ही होगा भाई, सीधी सी बात है कि क्या होगा, भौतिक परिवर्तन होगा। यानी कि बोले तो अगर बर्निंग ऑफ कैंडल आ जाए, क्या आ जाए, बर्निंग ऑफ कैंडल आ जाए, तो बताओ कैसा परिवर्तन, कैसा परिवर्तन, केमिकल, यानी केमिकल चेंज या रासायनिक परिवर्तन। और इस लकड़ी का कटना, लकड़ी का कटना, तो लकड़ी का कटना कैसा है, लकड़ी का कटना भाई केमिकल नहीं फिजिकल चेंज होता है, क्योंकि लकड़ी को आप काटोगे, बीच में से कट कर दिया तो बाद में इसे फिर से जोड़ भी सकते हैं, क्या कर सकते हैं, जोड़ भी सकते हैं, यानी कि वापस से इनका उपयोग हो सकता है ना भाई। लकड़ी को अगर काट भी दोगे तो वापस दो लकड़ी बन जाएँगे, अवस्था परिवर्तित तो हुई उसकी, लेकिन वो लकड़ी काम में तो आएगी। अगर जैसे मैं बात करूं बर्निंग ऑफ पेपर बताया था मैंने, हाँ, अगर मैंने इसको जला दिया तो क्या बन जाएगा, एस बन जाएगा। क्या मैं उसे एस का उपयोग कर सकता हूँ क्या? नहीं कर सकता ना। तो ऐसा परिवर्तन जिसमें क्या हो, किसी भी पदार्थ की अवस्था, रंग, आकार में परिवर्तन हो और क्या हो, वापस उसे उसी अवस्था में लाया जा सके, तो ऐसे परिवर्तन को क्या बोलते हैं, भौतिक परिवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन। बात करेंगे रासायनिक अभिक्रिया की। किसकी बात करेंगे, रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया। तो रासायनिक अभिक्रिया क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ, जब दो या दो से अधिक पदार्थ, अधिक पदार्थ आपस में योग करते हैं तो क्या होता है, एक या एक से अधिक पदार्थ बनाते हैं। हम्म? क्या होता है, आपस में योग कर, आपस में योग कर, योग, योग क्या होगा बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, केमिकल चेंजेस होंगे। क्या होंगे, केमिकल चेंजेस होंगे, यानी कि रासायनिक परिवर्तन होंगे। और रासायनिक परिवर्तन होंगे तो बताओ क्या होगा, रासायनिक परिवर्तन होंगे, केमिकल चेंजेस होंगे। तो योग कर क्या बनाते हैं, एक या एक से अधिक, एक से अधिक नए पदार्थ, नए पदार्थ बनाते हैं, बनाते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? उसे कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया। क्या कहते हैं? तो उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में योग करते हैं या उनमें क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन होता है, तो क्या करते हैं, वो एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करें तो हम क्या कह सकते हैं, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। और रासायनिक अभिक्रिया किसके दौरान होती है कि रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक परिवर्तन के दौरान होती है। क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन के दौरान होती। रासायनिक अभिक्रिया किसके दौरान होती है? जब रासायनिक परिवर्तन हो रहा होगा तो क्या होगा, रासायनिक अभिक्रिया होगी। जैसे अगर मैं बात करूं, अगर देखो कैंडल को जला रहे हैं, हाँ, तो क्या होगा, जब जला रहे हैं कैंडल को तो क्या होगा, यहाँ से कुछ ना कुछ वैक्स मोम है जल रही होगी और क्या प्रोड्यूस कर रही होगी, यहाँ पे गैस बना रही होगी, हाँ, सी ओ टू वगैरह, तो गैस बन रही होंगी, तो गैस आ रही होगी यहाँ पे। तो बताओ क्या हुआ, यहाँ पे बर्निंग हो रही है ना, बर्निंग हो रही है यानी कि जला रहे हैं। और बर्निंग कैसा है, केमिकल चेंज। जब केमिकल चेंज होगा तभी क्या होगा, रासायनिक अभिक्रिया या केमिकल रिएक्शन होगी और केमिकल रिएक्शन होगी। अब केमिकल रासायनिक अभिक्रिया है, ठीक है, और रासायनिक समीकरण किसे कहेंगे फिर, रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण। तो रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले, में भाग लेने वाले, लेने वाले अभिकारक, हम्म, अभिकारक कॉमा अभिकर्मक, अभिकारक कॉमा अभिकर्मक के अणुओं या यौगिकों, या यौगिकों को सांकेतिक रूप में दर्शाना, सांकेतिक रूप में दर्शाना रूप में दर्शाना क्या कहलाता है? रासायनिक समीकरण कहलाता है। रासायनिक समीकरण कहलाता है। तो रासायनिक अभिक्रिया हो रही है ना, तो उसमें कुछ अभिकारक होंगे, कुछ अभिकर्मक होंगे, आपस में क्या कर रहे होंगे, अभिक्रिया कर रहे होंगे, यानी कि अभिक्रिया होगी तो क्या होगा, अभिकारक और अभिकर्मक होंगे। और जब इन्हीं को, इनके अणुओं या मॉलिक्यूल्स या फिर यौगिकों को सांकेतिक रूप में दर्शाना, सांकेतिक रूप में दर्शाना क्या कहलाता है? रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे मैं बात करूं अगर H two plus O two, हाँ, क्या देगा? एच टू क्या देगा? एच टू ओ। तो यहाँ पे इसको दो करेंगे और यहाँ पे टू, क्योंकि यहाँ पे केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना जरूरी होता है। और बैलेंस कैसे करेंगे इस पे हम नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर लेकर आएंगे, हाँ, दूसरा वीडियो आएगा, उसमें बताएंगे कि रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित कैसे करते हैं और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। क्या H2, देखो H2 क्या होता है? हाइड्रोजन। क्या होता है? हाइड्रोजन। क्या बोला? हाइड्रोजन। अगर मैं क्या लिख रहा हूं, अगर मैं लिख रहा हूं यहाँ पे देखो हाइड्रोजन, हाँ, प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या दे रहे हैं यहाँ पे? वाटर दे रहे हैं। क्या बना रहे हैं? वाटर दे रहे हैं। तो ये तो वर्ड इक्वेशन हुई ना, यानी कि इनके नाम से हैं, केवल इनके नाम से हैं, तो ये ऐसे बोलेंगे वर्ड इक्वेशन। क्या बोलेंगे? वर्ड इक्वेशन। नहीं, शब्द वाली अभिक्रिया है। और हाइड्रोजन दिया है, ऑक्सीजन दिया है और क्या दिया है, मतलब यहाँ पे वाटर, पूरे नाम दे दिए हैं। यहाँ पे क्या किया है, हाइड्रोजन को उसके सांकेतिक रूप में दर्शाया है, ऑक्सीजन को भी उसके सांकेतिक रूप में दर्शाया है, और H2O का जो यौगिक, हाँ यौगिक है ये, तो बताओ इनको क्या किया, इन्हीं के सांकेतिक रूप में दर्शाना या चिन्हों के रूप में दर्शाना क्या कहलाता है? रासायनिक समीकरण कहलाता है। अब रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, और उससे पहले पढ़ेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया को बैलेंस क्यों करें।